Hello everyone, I am Jay Bhatt and you are watching SG Trader. दोस्तों आज काफ़ी अच्छा सा एक मूव आया दोनों में, nifty banknifty में, जो काफ़ी लोग ने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। काफ़ी लोग का ये था कि 17,200 250 से वापस आ जाएगा, 17,000 के आसपास क्लोजिंग होगा एक्सपायरी। बल्कि मैंने आप लोगों को सुबह ही बता दिया था कि शॉर्ट मत करना और अच्छा लेवल के बाद आप लॉन्ग करके जा सकते हो। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने Telegram में भी आप लोगों को जो कॉल दिया था वो यहाँ पे 17,200 का दिया था। उसके पहले चार्ट शेयर किया था दोस्तों। और ये जो लेवल रहते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है दोस्तों। अगर आप इसको फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आप वहाँ से कुछ सीखने को भी मिलता है। हमारा राजा एक्टिव नहीं हुआ था आज। और उसके बाद में nifty ने भी काफ़ी ये 380 के बाद यहाँ पे 150 पॉइंट का मूव देखा था। ये जो हमारा आज का जैकपॉट साबित हुआ था तो 17,300 कॉल जो लिया था वो 40 के आसपास गया था। फिर मैंने यहाँ पे एक लास्ट में लिया था स्टॉक, सॉरी ऑप्शन लिया था बहुत ही छोटे प्राइस में 4, जो मैंने 15 के आसपास उसको एग्जिट कर दिया था। तो मेरा जो जैकपॉट जैसा रहता है वो ऐसे छोटा अमाउंट का भी मैं ट्रेड करता हूँ। जब end of the day expiry का अगर कुछ मुझे लगता है कि आज बाउंस आएगा, क्योंकि जब मार्केट गिर रहा था तब मैंने मेरे प्रीमियम ग्रुप में भी बोला हुआ था कि आप यहाँ पे शॉर्ट मत करना, क्योंकि ये मार्केट यहाँ पे रुकेगा नहीं, वहाँ से बाउंस आ जाएगा। वो पूरा डेटा में दिख रहा था उस हिसाब से। तो आपको वही सीखना है दोस्तों कि आप डेटा को कैसे रीड कर सकते हो या तो चार्ट को। ये दोनों के अलावा कुछ नहीं है। न्यूज़ आए या ना आए आपको चार्ट से पता चल जाएगा कि क्या करना है। आज जो जैसे ही 17,200 को क्रॉस करके सस्टेन किया था, उसके बाद 250 के ऊपर सस्टेन करना बहुत ही इंपॉर्टेंट था कि वहाँ से पता चला था कि 17,200 वाले को आज फंसाएगा। बाद में जब 17,320 के बाद जब वापस आया 270 के आसपास टू, और वहाँ से जैसे ही ऊपर गया, यानी कि वो कंफर्म हो गया था कि आज 17,300 भी कटने वाला है। तो हमने देखा कि वो कैसे एक 40 से लेके 100 तक वो चला गया था वहाँ पे। तो आपको दोस्तों वो सीखना है। अगर दोस्तों आप Telegram पे अभी मेंबर नहीं हो तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो या तो SG Trader से आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। और यहाँ पे ऐसा उम्मीद लेके मत आना दोस्तों कि यहाँ पे आपको हर रोज़ कुछ जैकपॉट मिल जाएगा। नहीं दोस्तों, मैं ट्रेडर हूँ और मेरे हिसाब से मैं यहाँ पे मुझे टाइम मिलता है तब मैं अपडेट कर देता हूँ दोनों ग्रुप में। मैंने कुछ कमिटमेंट भी नहीं दिया है जो एक्स मेरा जो प्रीमियम ग्रुप है उसमें भी, क्योंकि मैं उनको वहाँ पे ज़्यादा सिखाने की कोशिश करता हूँ, उनको वहाँ पे समझाता हूँ कि कैसे ट्रेड ले सकते हो। नहीं तो टिप्स वाले तो काफ़ी है और काफ़ी लोग लॉस भी करते हैं दोस्तों। अगर दोस्तों आप ये यूट्यूब में चैनल पे नए हो तो प्लीज़ subscribe ज़रूर कर देना। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ like करना।
अब चलते हैं हम कल की प्रिपरेशन करते हैं दोस्तों कि कल कैसे ट्रेड कर सकते हैं। मार्केट क्लोज होने के बाद न्यूज़ आया है काफ़ी कुछ करने, जैसे सिंगापुर में भी यहाँ पे केस आइडेंटिफाइड हुआ है, वैसे इंडिया में भी अभी वहाँ पे हेल्थ हेल्थ जो डिपार्टमेंट में उन्होंने एक एक्नॉलेज किया है कि यहाँ पे भी दो केस आए हैं, कुछ ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया है। तो ये सब ऑन गोइंग इश्यू है, तो इसके दौरान अगर आप ओवरनाइट पोजीशन नहीं लेके जाते हो तो आप बेस्ट कर रहे हो दोस्तों। एक दिन एक हफ्ता नहीं ओवरनाइट कमाया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर कभी क्या होगा कि अगर लॉन्ग में हो गए और एक दिन गैप डाउन खुल गया तो जो पूरा हफ्ते का होगा वो एक साथ में ले जाएगा। तो थोड़ा ग्रेड कम कर देने का, अभी जितना मिले उतना लेके निकल जाने का। आज सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड पे क्लोज हुआ है, प्रीमियम थर्टी एट है, प्रीमियम कम हुआ है यहाँ पे, और ओपन इंटरेस्ट बढ़ा है, फ्रेश लॉन्ग भी है। पिछले दो दिन से यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है, ये अभी आ रहा है ओवरबोर्ड के आसपास जा रहा है, वन पॉइंट थर्टी पहुँच चुका है। ऊपर की साइड यहाँ पे हम देखेंगे तो सेवनटीन थाउजेंड अभी भी यहाँ पे पुट शॉर्ट हो रहा है, seventeen thousand three hundred and five hundred या सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ये एक देखना है कि हमें मंथली में यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट हाईएस्ट ऐड हो रहा है, तो यानी कि यहाँ से अगर मार्केट नीचे गिर सकता है सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के नीचे एक और बार जा सकता है। तो अब बात कर लेते हैं nifty बैंक का। nifty बैंक यहाँ पे क्लोज हुआ है thirty six thousand five hundred and eight पे क्लोज हुआ है। ओपन इंटरेस्ट माइनस two point seven percent, और यहाँ पे अगर आप देखते हो तो कॉल के साइड मंथली में थर्टी फाइव थाउजेंड अभी यहाँ पे पुट में एक एक्टिव है, thirty six thousand five hundred active call है और उसके बाद में थर्टी नाइन थाउजेंड है, यानी कि thirty six thousand five hundred जहाँ पे हम क्लोज हुए हैं वो एक हमारे लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा। पीसीआर यहाँ पे ना तो ओवरबॉट है ना तो यहाँ पे ओवरसोल्ड है। आज का जो मूव हुआ है वो शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे nifty बैंक में भी है। अगर यहाँ पे हम अच्छा मैं नेक्स्ट वीक का कर देता हूँ, तो अगर हम यहाँ पे लेते हैं नाइन्थ का, तो यहाँ ये जो हमें दिख रहा है अभी का जो लाइन वो है सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड के आसपास। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कंटिन्यूस एक राइज दिख रहा है पुट की साइड। आज का जो अच्छा कॉल और पुट दोनों बढ़ा हुआ है वो सेवनटीन थाउजेंड फोर हंड्रेड है, जहाँ पे हमने क्लोजिंग किया हो गया है। ऊपर की साइड कंटिन्यू हमें कॉल राइटिंग दिखाई दे रही है। एक अच्छी चीज़ है कि आज यहाँ पे फ्रेश शॉर्ट हुआ है सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये अगर यहाँ पे कंटिन्यू बिल्डअप होता है तो एक चांस रहेगा कि हम सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के ऊपर जा सकते हैं। और अगर ये जो यहाँ पे आप देख रहे हो सेवनटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड पे जो टोटल यहाँ पे पुट राइटर्स है वो है ट्वेंटी थ्री लाख, उसमें से आज यहाँ पे ट्वेंटी लाख यहाँ पे ऐड हुआ है। इनकेस अगर कुछ कल गैप डाउन होता है और 17,300 के नीचे होता है तो क्या होगा कि 500, 400 एंड 300 ये तीनों ट्रैप हो जाएंगे, जैसे लास्ट फ्राइडे को हुआ था सिमिलर। तो अगर ये 300 के नीचे खुल गया तो ये क्या होगा कि उनका जो पोजीशन का स्टॉप लॉस हिट होगा, क्योंकि इन्होंने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा कि 100, 150 पॉइंट्स, तो वो उसको क्या करेगा कि फर्दर नीचे लाएगा और जो मार्केट गिरेगा उसकी वजह से ये 17,200 है, इसको भी ये लोग यहाँ पे एग्जिट करने आएंगे, क्योंकि अभी के हिसाब से उनका जो एसएल होगा वो 100 पॉइंट का होगा। अगर खुल ही गया 100 पॉइंट तो ये एग्जिट फिर आपको वापस 17,000 लेके आ सकता है, जहाँ पे आपको एक सपोर्ट मिलेगा। ऊपर की साइड क्या होगा कि अगर कोई रीज़न से या तो 17,500 के ऊपर खुल गया तो हमें एक शॉर्ट कवरिंग फर्दर आपको ऊपर मिलेगी, जो, जो nifty में गैप छोड़ के आया है वहाँ पे एक बार फिर से वो गैप फिल के लिए जा सकता है। आज भी काफ़ी लोग ने ट्रेड लिया होगा वहाँ पे कि कल ये मार्केट ऊपर खुलेगा और गैप फिल हो जाएगा। पर कभी क्या होता है कि वो इस बार नहीं होता है, पर एक महीने के बाद में भी वो जाके वो क्लोज गैप यहाँ पे फिल कर सकता है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि एक ही वीक में ही हो जाना चाहिए। तो nifty बैंक हम देखते हैं, उसको भी मैं नेक्स्ट कर देता हूँ नाइन्थ दिसंबर। तो नाइन्थ दिसंबर में हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि ज़्यादातर कॉल राइटर एग्जिट नहीं हुआ है। जो यहाँ पे जो हुआ है वो, अ, thirty six, one hundred and two hundred पे हुआ है, जबकि फोर हंड्रेड एंड फाइव हंड्रेड पे अभी भी यहाँ पे शॉर्ट बिल्डअप हुआ है दोनों में, यानी कॉल एंड पुट। तो अभी का जो प्रीमियम होगा 36,500 का, वो आपका एक रेंज रहेगा, क्योंकि यहाँ पे अभी स्ट्रेडल बन रहा है। आप देखोगे यहाँ पे तो सिमिलर कॉल एंड पुट यहाँ पे बिल्डअप हुआ है। एक पॉसिबल है कि इस हिसाब से आपका जो भी प्रीमियम है वो अगर आप टोटल कर दोगे तो आपका एक रेंज यहाँ पे बन के आ जाएगा। ज़्यादा कॉल राइट हुआ है कंपेयर टू पुट के। अगर कल गैप डाउन खुलता है तो फिर से 36,000 आपको एक सपोर्ट मिलेगा, पर ये दो तीन बार विजिट हो चुका है, तो ध्यान में रखना कि अगर आधा घंटा इसने निकाल दिया 35,950 के नीचे तो हम फर्दर जाएंगे नीचे, नहीं तो अभी के लिए हमारा जो रेंज रहेगा 36,100 से लेके ऊपर में 36,800, ये हमारा 700 का पॉइंट का मूव हम एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं हमारा डेली का, हमारे जो stocks है उसमें अभी के हिसाब से आप देखोगे तो डाउ जोन्स 250 प्लस है, नस्दाक 4 पॉइंट है और, अ, हमारा एस जी एक्स nifty 67 दिखा रहा है। वो शायद ओवर रिएक्ट भी हो सकता है, या तो फिर हमने जो आज का मूव है किया था उसको अभी डिस्काउंट हो रहा है, राइट। कल सुबह ही देखेंगे, जब फ्रीज होगा मार्केट तब हमारा स्ट्रेटजी चालू होगा कि हमें किस हिसाब से ट्रेड करना है।
यूएस बॉन्ड इन 1.42 विद इन लिमिट है। इंडेक्स या डॉलर इंडेक्स फिर से वो 96 के ऊपर ट्रेड करने लगेगा। यह यहाँ पे एक फिर से एग्जिट मिलेगा एफआईआई को, एक रीज़न मिल जाएगा उनको। क्रूड बहुत ही बेहतरीन यानी कि 68 पे आ चुका है, जो इंडिया के लिए एक बेस्ट है। आज ओपेक का मीटिंग भी है, ओपेक के मीटिंग के बाद में एक शूटअप हो सकता है क्रूड में, क्योंकि पॉसिबल है कि वो लोग एग्री नहीं करेंगे कि उनका जो प्रोडक्शन है उसको कट करने के आ, बढ़ाने के लिए। अगर प्रोडक्शन बढ़ता है तो क्रूड का प्राइस नीचे आता है, पर कुछ लोग उसको एक्सपेक्ट करें कि ये वापस हंड्रेड भी जा सकता है। उसके लिए 85 को क्रॉस करना ज़रूरी है। अगर उस 85 को क्रॉस किया तो वापस हम वो लेवल देख सकते हैं। अभी इसने क्या किया है कि ये जो इसका सपोर्ट है वहाँ पे आके इसने दो बार सपोर्ट लिया हुआ है। जब ये फॉल आया था, हमारा पहला कौन सा था यहाँ पे, उसके बाद में इसने क्विक फॉल दिया तो ये ट्रेंड लाइन उसने सपोर्ट लिया हुआ है। अगर इसके नीचे जाना है उसको तो यहाँ पे ये कैंडल के नीचे क्लोज करना पड़ेगा। तो ये क्या होगा कि एक तो यहाँ पे इनसाइड बार कैंडल है उसने एक्टिव किया है, जिसका प्राइस था ऊपर में 80, नीचे में 71.08। तो इसका 9 पॉइंट का जो था उसका जो टारगेट आएगा वो कौन सा होगा, करीबन 62 के आसपास। तो अभी के हिसाब से यहाँ पे हमें देखना होगा कि ये जो लो बनाया था वो करीबन 67 है और ये ये लेवल आएगा करीबन 60 के आसपास। तो ये एक्टिवेशन में हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। अगर ओपेक मान गया कि प्रोडक्शन इंक्रीज़ करना है तो यहाँ पे एक फर्दर फॉल आ सकता है। नहीं माना तो यहाँ से हम फिर से वापस उसको एक बाउंस देखेंगे, क्योंकि ये एक सपोर्ट ले चुका है ट्रेंड लाइन का। यूएस डॉलर फिर से वही 74.80 से लेके 75.30 के बीच में ही ट्रेड कर रहा है। हमारा कल का पहला स्टॉक है अदानी। आज भी मैंने ग्रुप में दिया था, वहाँ पे कॉल बाय करने को 43 के आसपास, जो इसका हाई लगाया था 54 के वहाँ पे। तो फिर से इसने क्या किया है कि यहाँ पे एक एम पैटर्न सा बन रहा था, फिर से सपोर्ट लिया 50 डेज मूविंग एवरेज के आसपास और फिर से ये ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर दिया है। कल जो हैमर कैंडल बना था उसके ऊपर आज खुला और यहाँ से कंटिन्यू किया है। कल भी आप इसको लॉन्ग करके जा सकते हो, जैसे ही 1735 के ऊपर 5 मिनट कैंडल क्लोज करता है आप उसको लॉन्ग करके जा सकते हो। आपका पहला टारगेट आएगा यहाँ पे 45 और उसके बाद में आपका नेक्स्ट टारगेट आएगा वो करीबन 58 के आसपास आएगा। तो आपको लॉन्ग करना है 35 के ऊपर। सेकंड जो स्टॉक है मेरा वो है icicibank.
icicibank एक पैरेलल ट्रेंड लाइन में चल रहा है दोस्तों, अगर आप देखोगे तो ये जो सेंटर लाइन है उसको ये रिजेक्शन हर बार करता था और यहाँ पे क्या किया था इसने, गैप अप ओपनिंग किया था, यहाँ से फिर से रिजेक्शन लेके वापस आया, अभी सपोर्ट ले रहा है। इसका जो आइडियल सपोर्ट है वो है करीबन यहाँ पे, ये जो लेवल है ये, तो इसको 680 690 आना पड़ेगा। तो कल अगर आप इसको ट्रेड करना है तो 1715 के नीचे ही शॉर्ट कर सकते हो। 715 के नीचे शॉर्ट करने करने के बाद आपको 7 से 12 पॉइंट आप एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। स्विंग आपको शॉर्ट करना है तो आज का हाई है वो आपको स्टॉप लॉस लगाना पड़ेगा। सेकंड है इंडिगो। तो इंडिगो ने क्या किया, क्योंकि अभी ये जो ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन वो सब चल रहा है तो एक सेंटीमेंट के हिसाब से मैंने ये स्टॉक को लिया है। इसने एक पैरेलल लाइन में ही चल रहा था, ब्रेकआउट दिया, रिटेस्ट, ब्रेकआउट एंड फिर से रिटेस्ट किया है। अब की बार इसने क्या अटेम्प्ट किया फिर से उसको ये चैनल को ब्रेकआउट देने का, और यहाँ पे ऊपर जाएगा तो ये इसको 2050 से लेके 65 के बीच में एक रेजिस्टेंस फेस करेगा। कल हमें शॉर्ट करना है इसको दोस्तों, क्योंकि अभी का जो हिसाब से चल रहा है मार्केट में, तो हम इसको ये लेवल के नीचे शॉर्ट करेंगे। <coughs> 1889 के नीचे शॉर्ट करेंगे। हमारा टारगेट रहना चाहिए 12 से 22 पॉइंट के बीच में। ये लेवल जो अगर टूटेगा तब हमें फर्दर डाउन मिलेगा, जो आपको वापस ये लाइन के आसपास लेके आएगा। <coughs> एक और स्टॉक हमारा lupin, जो मैंने अभी शेयर भी किया था आप लोगों के यहाँ पे ग्रुप में, तो यहाँ पे एक कंटिन्यू फॉल आया, बेरिश फ्लैग पैटर्न बना हुआ है। ज़्यादातर क्या होता है कि जो ये फ्लैग पैटर्न होता है ऊपर की साइड ब्रेकआउट देता है, और यहाँ पे एक डब्ल्यू पैटर्न भी बन रहा है, M F I positive diversion दे रहा है। तो कल आप इसको लॉन्ग करके जा सकते हो। यहाँ पे एक्टिव होगा ये लॉन्ग पोजीशन का है, पोजिशनल का, तो फिर उसमें टारगेट आपका 940 से लेके 950 रहना चाहिए। intraday में अगर लॉन्ग करना है तो नाइन एट सेवेंटी एट के ऊपर आप लॉन्ग करके जा सकते हो। पोजिशनल के लिए 885। तो अगर हम कल के लिए intraday देखना है तो हमें यहाँ पे nifty में अगर आप देखते हो तो एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे है जहाँ पे इसने एक ब्रेकआउट दिया और यहीं से कंटिन्यू किया। इसको पुल बैक बोलते हैं कि कोई भी ब्रेकआउट के बाद कंफर्मेशन मिलता है और फिर एक ब्रेकआउट देता है फर्दर, तो एक क्या सस्टेन होने का ज़्यादा चांस रहता है। अभी के हिसाब से हमारा जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा वो यहाँ पे 460 के आसपास रहेगा दोस्तों। और ये एक जो ट्रेंड लाइन यहाँ पे बन के आ रही है छोटी सी, उसके नीचे ही हमें एक अच्छा सा शॉर्ट मिल सकता है। अगर कल यहाँ पे गैप डाउन खुलता है जो ग्लोबल क्यूज़ के वजह से, तो ये जो लेवल है, यानी कि अगर खुला इसी लेवल के आसपास तो दो टू एटी के आसपास, फिर कोई छोटा बाउंस मिलता है, फिर रिजेक्शन के बाद हम इसको शॉर्ट करके जा सकते हैं।
और अगर दूसरा जो हमारा सिनेरियो रहेगा वो क्या रहेगा दोस्तों कि अगर हम इसी लेवल के बीच में कहीं पे खुलते हैं 420 से लेके 370 के बीच में, फिर जब ये टू फोर ट्वेंटी को क्रॉस करेगा आप यहाँ पे थर्टी टू फोर्टी पॉइंट्स के लिए ऊपर की साइड ट्रेड ले सकते हो। आइडियल होगा कि जब गैप डाउन के बाद एक रिजेक्ट मिलता है तो हम शॉर्ट करेंगे तो एक अच्छा सा हमें यहाँ पे ट्रेड मिल सकता है। नीचे की साइड ये जो एक ट्रेंड लाइन बनेगा वो बनेगा इस लेवल के आसपास। अगर मैं उसको फर्दर सेकंड से करता हूँ, जो एक कैंडल था, तो हमारा ये एक आएगा ऐसा ट्रेंड लाइन जो आप देख सकते हो यहाँ पे। इसके नीचे गिरा तो हम वापस 17,000 आ सकते हैं दोस्तों। ये जो आज का मूव आया था यहाँ पे एक शॉर्ट कवरिंग था और जो लास्ट वीक हमारा एक फॉल आया था तो यहाँ पे जिनका भी पुट ओपन होगा उसको यहाँ पे ज़ीरो करने के लिए ये मूव आया गया है, मीन्स लाया गया है। तो कल के लिए देखना होगा कि एक फॉल के बाद रिजेक्शन जो मिलता है हम उसको शॉर्ट करके जा सकते हैं उसी लेवल के आसपास। फ्लैट खुलता है तो ऊपर में हम लॉन्ग करेंगे। यहाँ पे हमें क्या देखना है, सिमिलर एक यहाँ पे भी आ रहा है ट्रेंड लाइन, अभी इसने इसको रिटेस्ट नहीं किया है, तो अभी एक कप विद हैंडल दिखा रहा है यहाँ पे, जिसका एक सपोर्ट यहाँ पे मिलेगा हमें रेजिस्टेंस 640 के आसपास। कल अगर फ्लैट खुलता है यानी कि 300 से लेके 400 के बीच में खुलता है कहीं पे भी, और फिर ये एक आज का हाई क्रॉस करता है तो हम वापस उसको 640 तक जाता हुआ देखेंगे। आपको फ्रेश लॉन्ग तभी करना है जब ये ट्रेंड लाइन जो अभी हमने बनाया है उसके ऊपर जाए तो ही हमें उसको लॉन्ग करना है, तब तक हमें नहीं करना है, क्योंकि कोई भी एक दिन आएगा कि हम यहाँ से यानी कि ब्रेकडाउन दे देंगे। अगर कल गैप डाउन होता है यहाँ पे भी इस लेवल तक गैप डाउन हुआ नो प्रॉब्लम, यानी कि अगर यहाँ पे खुला फिर से 170 को लेके सपोर्ट लेके ऊपर आया, फिर जब रिजेक्ट मिलता है हमें 430 के आसपास तो फिर हम उसको शॉर्ट करेंगे, फिर हमारा टारगेट वापस 35,800 के आसपास होना चाहिए। शॉर्ट आपका बनेगा ओनली बिलो दिस लेवल 170 के आसपास, और एकदम से अगर नीचे खुल गया तो भी शॉर्ट नहीं करना है, वेट फॉर द राइट यहाँ पे एंट्री, तभी शॉर्ट करना तो पैसा मिलेगा। ऊपर के लिए यहाँ पे एक छोटा सा ट्रेड मिल सकता है अगर आपको 700 के ऊपर यहाँ पे मिलता है 100 150 पॉइंट का, पर यह रिस्क ही रहेगा क्योंकि कोई भी मिनट वो यहाँ से टर्न होके नीचे आ सकता है, तो ये ध्यान में रखना दोस्तों। तो मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा दोस्तों, अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.